जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict hindi. तो दोस्तों, आर्म फोर्सेस के मजबूती के लिए इंडिया के द्वारा कई तरीके के हथियारों को जहां पे प्रोक्योर किया जा रहा है, तो वहीं पे और भी कई तरीके के हथियारों को प्रोक्योर करने का इंडिया के तरफ से तैयारी किया जा रहा है। और दोस्तों, इन हथियारों में कुछ ऐसे हथियार भी है जो इंडिया के तरफ से खरीदा गया है, जबकि कुछ हथियार ऐसे भी है जो इंडिया लीज में अपने बेड़े में शामिल करना चाहता है। पर वहीं पे दोस्तों, सभी मामलों में भारत को सफलता नहीं मिल रहा है। जहाँ पे ज्यादातर मामलों में भारत को सफलता मिला है, तो वहीं पे कुछ ऐसे मामले भी है जहाँ पे भारत को अब विफलता का सामना करना पड़ रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को भारत के बेड़े में शामिल करने का इरादा रखने वाले ऐसे दो हथियारों के बारे में बताऊंगा, जिनमें एक में तो भारत को काफी बड़ा सफलता मिला है, तो वहीं पे दूसरे में भारत को विफलता का सामना करना पड़ा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, जिस हथियार को लेकर भारत को सफलता मिला है, चलिए उसके बारे में सबसे पहले जानते हैं। और दोस्तों, ये हथियार है इंडियन आर्मी की तरफ से खरीदा गया अपाचे हेलीकॉप्टर। आप सबको पता ही होगा कि साल 2020 में जब फरवरी महीने में तब के अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के तरफ से भारत का दौरा किया गया था, तब भारत और अमेरिका के बीच में छह अपाचे हेलीकॉप्टरों को लेकर समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था। बेसिकली ये हेलीकॉप्टर एयरफोर्स के बाद आर्मी के लिए खरीदा गया है और अब रिपोर्ट में जानकारी दिया जा रहा है कि बोइंग कंपनी के तरफ से इन छह हेलीकॉप्टरों में से पहला हेलीकॉप्टर इंडियन आर्मी को अगले साल के फरवरी महीना मतलब साल 2024 के फरवरी महीने में डिलीवर किया जाएगा, जबकि छह के छह हेलीकॉप्टर अप्रैल 2024 तक इंडियन आर्मी को मिल जाएगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि इंडियन आर्मी के एविएशन कोर के चार पायलटों के द्वारा ऑलरेडी बोइंग के फैसिलिटी में अपाचे हेलीकॉप्टरों को फ्लाई करने को लेकर ट्रेनिंग हासिल किया जा रहा है। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अपाचे हेलीकॉप्टरों के डिलीवरी शुरू होने से पहले ही इन सभी हेलीकॉप्टरों के पायलटों के जो फ्लाइंग है उसे भी सर्टिफाइड कर दिया जाएगा, मतलब सभी पायलट हेलीकॉप्टरों को फ्लाई करने के लिए क्वालिफाई हो जाएंगे। जबकि देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में ऑलरेडी बाईस अपाचे हेलीकॉप्टर है जो इंडियन एयरफोर्स की तरफ से इस्तेमाल किया जा रहा है। और दोस्तों, ये पहली बार ऐसा होगा कि अपाचे जैसे अटैक हेलीकॉप्टर इंडियन आर्मी के द्वारा इस्तेमाल किया जाएगा। आर्मी के अगर बेड़े को देखा जाए तो फिलहाल आर्मी के पास ऐसा कोई भी अटैक हेलीकॉप्टर नहीं है, या फिर कह तो डेडिकेटेड अटैक हेलीकॉप्टर नहीं है। आर्मी के पास ध्रुव मार्क फोर के बेस पे बनाया हुआ वेपनाइज्ड वर्जन मतलब रुद्र जैसे हेलीकॉप्टर है। जबकि आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में ही आर्मी को लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर प्रचंड का डिलीवरी किया गया है। जबकि रिपोर्ट के मुताबिक आर्मी काफी बड़े संख्या में ऐसे प्रचंड हेलीकॉप्टर को अपने बेड़े में शामिल करेगा। और दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक यह संख्या करीबन 95 के आसपास होगा। हालांकि दोस्तों, ये भी जानकारी दिया जा रहा है कि इंडिया की तरफ से और अतिरिक्त अपाचे हेलीकॉप्टरों को अमेरिका से परचेस किया जा सकता है, क्योंकि इससे पहले इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी एविएशन कोर को करीबन 39 अपाचे हेलीकॉप्टरों को लेकर क्लियरेंस दिया गया था। फिलहाल अगर एयरफोर्स के 22 अपाचे हेलीकॉप्टर और आर्मी के 6 अपाचे हेलीकॉप्टरों को देखा जाए तो कुल मिला के इंडिया के पास 28 अपाचे हेलीकॉप्टर आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर हो जाएगा, लेकिन 39 हेलीकॉप्टरों को कंप्लीट करने के लिए करीबन 11 और हेलीकॉप्टरों का आवश्यकता है। हालांकि इससे पहले भी जानकारी दिया गया था कि इंडिया और अमेरिका के बीच में एडिशनल अपाचे हेलीकॉप्टरों को खरीदने को लेकर चर्चा हो रहा है, जिसके अंतर्गत करीबन 11 और additional Apache helicopter arm forces के लिए खरीदा जा सकता है। हालांकि दोस्तों, ये जो एडिशनल ग्यारह हेलीकॉप्टर है, इसे लेकर जानकारी दिया जा रहा है कि ये इंडियन आर्मी को मिल सकता है। जबकि दूसरी तरफ़ इंडियन आर्मी को मिलने वाले हेलीकॉप्टरों को लेकर और एक बड़ा खुशखबरी है और वो है कि ये हेलीकॉप्टर एक तरीके से मेक इन इंडिया हेलीकॉप्टर होने जा रहा है। हाल ही में ही टाटा कंपनी की तरफ़ से जानकारी दिया गया है कि हैदराबाद स्थित टाटा बोइंग एरोस्पेस लिमिटेड, जो कि बोइंग कंपनी और टाटा कंपनी के एक ज्वाइंट वेंचर है, उसके द्वारा इंडियन आर्मी के द्वारा खरीदा गया छह अपाचे हेलीकॉप्टरों में से पहला अपाचे हेलीकॉप्टर के जो फ्यूसलाज है उसका निर्माण कर लिया गया है। हालाँकि दोस्तों, संपूर्ण रूप से ये हेलीकॉप्टर भारत में निर्माण नहीं होगा, बल्कि इन फ्यूसलाज को अब अमेरिका भेजा जाएगा, जहाँ पे बोइंग के फैसिलिटी में इन फ्यूसलाजों का इस्तेमाल करके संपूर्ण हेलीकॉप्टर का निर्माण किया जाएगा और उसके बाद फिर ये हेलीकॉप्टर बन के इंडिया में आएगा। आप सबके जानकारी के लिए ये भी बता दूँ कि कंपनी की तरफ़ से ये भी बताया गया है कि बाकी पाँच हेलीकॉप्टरों के फ्यूसलाज को भी भारत में ही बनाया जाएगा और टाटा और बोइंग के फैसिलिटी में ही बनेगा और इसके बाद जल्द ही इसे तैयार करके अमेरिका भेजने का भी तैयारी किया जा रहा है। भारत में स्थित टाटा और अमेरिका के बोइंग कंपनी के ज्वाइंट वेंचर के द्वारा करीबन अब तक 200 हेलीकॉप्टरों के फ्यूसलाज का निर्माण किया जा चुका है और इन फ्यूसलाज के बेस पे जो अपाचे हेलीकॉप्टरों का निर्माण किया गया है वो केवल मात्र अमेरिकी बेड़े में ही नहीं है और भारत के बेड़े में ही शामिल होने नहीं जा रहा है, बल्कि इसका इस्तेमाल तो दुनिया के कई सारे बड़े बड़े देशों की तरफ़ से भी किया जा रहा है। कुल मिलाकर दोस्तों, अपाचे हेलीकॉप्टरों को लेकर भारत को तो सफलता मिला है, लेकिन भारत को सभी मामलों में सफलता नहीं मिल रहा है, बल्कि एक ऐसा भी मामला है जिसके बारे में बताया जा रहा है कि इसमें भारत को विफलता का सामना करना पड़ सकता है या फिर एक तरीके से कहे तो विफलता का सामना करना पड़ा है। और दोस्तों, ये है awacs एयरक्राफ्टों का लीज। रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स कुछ awacs एयरक्राफ्टों को लीज में लेने का इरादा बना तो रहा है, लेकिन इसमें फ़िलहाल इंडियन एयरफोर्स के सामने कोई भी कैंडिडेट्स नहीं है। मतलब किसी भी कंपनी या किसी भी देश के एयरफोर्स की तरफ़ से इंडिया के सामने अपने awacs एयरक्राफ्टों को लीज में लेने को लेकर प्रस्ताव नहीं रखा गया। रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से अपने अर्ली वार्निंग कंट्रोल एयरक्राफ्टों के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए जहाँ पे नेत्र मार्क टू एयरक्राफ्टों के लेकर इंतज़ार किया जा रहा है तो वहीं पे नेत्र मार्क टू प्रोजेक्टों में डिले होने के कारण ये जो फोर्स में गैप है मतलब जो रिक्वायरमेंट को लेकर इंडिया को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, उसे पूरा करने के लिए कुछ awacs एयरक्राफ्टों को ग्लोबल मैन्युफैक्चरर या फिर कहे तो कुछ अन्य देशों से लीज में हासिल करने का एक इरादा बनाया गया था, लेकिन इसमें इंडियन एयरफोर्स के सामने किसी भी तरीके का ऐसा ऑफ़र नहीं आया है, जहाँ पे कोई airborne early warning and control system या फिर एयरबॉर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टमों को हासिल किया जा सके। फ़िलहाल दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इस तरीके का फ़िलहाल ऐसा कोई एयरक्राफ्ट अवेलेबल ही नहीं है जो इंडिया अन्य देशों से या ग्लोबल मैन्युफैक्चररों से हासिल कर सके। हालाँकि जो कुछ एयरक्राफ्ट फ़िलहाल अवेलेबल है, वो इंडिया की आवश्यकताओं को भी सही ढंग से पूरा नहीं कर सकता है। दोस्तों, रिपोर्ट में ये भी बताया जा रहा है कि कुछ ऐसे एयरक्राफ्ट मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन ये सत्तर के दशक के पुराने एयरक्राफ्ट होने के कारण ज़्यादातर देश ये अपने बेड़े से रिटायर्ड कर चुका है और जो कुछ बाकी बचा हुआ है, वो भी इस कंडीशन में नहीं है कि इंडिया इसे अपने बेड़े में लीज के तहत शामिल कर सके, जबकि दूसरी तरफ़ ये भी दावा किया जा रहा है कि ऐसे एयरक्राफ्टों में काफ़ी कम एयरक्राफ्ट ऑपरेशनल होने के कारण इंडिया इस तरीके के एयरक्राफ्टों को लेकर इंटरेस्टेड भी नहीं है। फ़िलहाल एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म के रूप में अगर देखा जाए तो बोइंग के ई सेवन सिक्स सेवन या फिर कहे तो ई सेवन जैसे एयरक्राफ्ट है और दोस्तों, बोइंग कंपनी असल में इस तरीके के प्लेटफॉर्मों को निर्माण करने के मामले में दुनिया में सबसे आगे है। हालाँकि बोइंग कंपनी के अगर रिकॉर्ड को देखा जाए तो अब तक बोइंग के द्वारा इस तरीके के एयरक्राफ्ट किसी भी देश को लीज में नहीं दिया गया और कुछ जगहों में यह भी बताया जा रहा है कि बोइंग फ़िलहाल अपने ऐसे प्लेटफॉर्म को लीज में देने के लिए सहमत भी नहीं है, जिस कारण अगर इंडिया के आवश्यकता इन एयरक्राफ्टों के द्वारा पूरा किया भी जा सकता है, तब भी शायद इंडिया इस तरीके के एयरक्राफ्टों को लीज में हासिल नहीं कर पाए। अब दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स के बेड़े के अगर awacs एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो इंडिया के पास टोटल अब छह awacs एयरक्राफ्ट ही है, जिनमें से तीन तो भारत के द्वारा निर्माण किया हुआ नेत्र मार्क वन awacs है और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि करीबन मार्क टू को लेकर भी छह एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया है। वहीं पे इंडिया के पास इसके अलावा बड़े आकार के awacs के रूप में ए फिफ्टी awacs है, जो रशियन प्लेटफॉर्म के बेस पे मतलब इल्यूजन 76 एयरक्राफ्टों के बेस पे इजरायली E L W two zero nine zero radar के बेस पे बनाया गया है। हालाँकि इन एयरक्राफ्टों को फैल्कॉन awacs भी कहा जाता है और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि ऐसे तीन एयरक्राफ्ट इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में होने के साथ साथ और दो अतिरिक्त एयरक्राफ्टों का भी ऑर्डर प्लेस किया गया है। अब दोस्तों, नेत्र मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर अगर देखा जाए तो फ़िलहाल इसके जो अर्ली वार्निंग रडार है, इसका डेवलपमेंट भारत की तरफ़ से ही किया जा रहा है और प्लेटफॉर्म के रूप में शायद नेत्र मार्क वन के जैसे एम्ब्रेयर E M B one forty five platform का ही इस्तेमाल किया जाए। जबकि कुछ जगहों में यह भी दावा किया जा रहा है कि शायद एम्ब्रेयर प्लेटफॉर्म की जगह में इंडिया के द्वारा एयरबस के प्लेटफॉर्म या फिर कहे तो एयरबस सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जा सकता है। पर एक तरीके से अगर देखा जाए तो awacs एयरक्राफ्टों को लेकर इंडिया काफ़ी पीछे है और रिपोर्ट के मुताबिक फ़िलहाल पाकिस्तानी एयरफोर्स के पास भी भारत के मुकाबले में अधिक awacs एयरक्राफ्ट है, जबकि दूसरी तरफ़ अगर चाइना के बेड़े को देखा जाए तो चाइना में ये संख्या काफ़ी गुना अधिक है और कई तरीके के awacs चाइना के द्वारा भी अब तक बनाया जा चुका है। भारत को कम से कम एक ही समय में अठारह के आसपास awacs एयरक्राफ्टों का ज़रूरत है, जबकि भारत के पास केवल मात्र छह एयरक्राफ्ट ही है, जबकि इस तरीके के गैप को फिल करने के लिए अगर स्वदेशी प्लेटफॉर्मों को बनाया जा रहा है और विदेशी प्लेटफॉर्मों को खरीदा भी जा रहा है तो इसके लिए भी कुछ समय का इंतज़ार है। और दोस्तों, ये जो समय का गैप है, इसे पूरा करने के लिए लीज में लेना अति आवश्यक था, लेकिन जिस तरीके से अब लीज को लेकर खबर आ रहा है मतलब भारत के सामने किसी भी तरीके का कोई कैंडिडेट नहीं होना, ये भारत के लिए एक चिंता का विषय बन सकता है। और दोस्तों, गैप को पूरा करके जिस तरीके से स्वदेशी प्लेटफॉर्म के तहत आगे बढ़ने का इरादा बनाया गया था, शायद इससे मतलब लीज में कैंडिडेट ना होने कारण भारत के इस इरादे को ड्रॉप करना पड़े। जबकि दोस्तों, अगर ये इरादा ड्रॉप होता है तो भारत के सामने कई तरीके के मुश्किल आ सकता है। हालाँकि ऐसे मुश्किलों को पूरा करने के लिए नेत्र मार्क टू प्रोजेक्ट को और तेज रफ्तार करना पड़ेगा, या फिर भारत को जो अतिरिक्त awacs एयरक्राफ्टों को खरीदना है उसे तेज रफ्तारी से खरीद के अपने बेड़े में शामिल करना पड़ेगा। फ़िलहाल दोस्तों, सफलता तो भारत को कई सारे सेक्टर में मिल रहा है और खाली अपाचे हेलीकॉप्टर में ही सफलता नहीं मिला है, बल्कि स्वदेशी कई तरीके के हथियारों को निर्माण करने में भारत को सफलता मिला है, जिनमें टैंक से शुरू करके एयरक्राफ्ट इवन कई तरीके के मिसाइल शामिल है और विदेशी हथियारों को खरीदने में भारत को सफलता मिल रहा है, जैसे कि एयरक्राफ्ट, फाइटर एयरक्राफ्ट और नेवी के जहाज़। जबकि भारत को अगर विफलता मिल रहा है तो इसमें ये awacs जैसे प्लेटफॉर्म शामिल है, जबकि नेवी के प्रोजेक्ट 75 आई में भी भारत को एक तरीके से विफलता का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि इसमें भी कंपनियों की तरफ़ से भारत की आवश्यकताओं को पूरा करने का क्षमता ना होने के कारण कंपनी एक के बाद एक पीछे हट रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।